आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन घंटी भी दबा दीजिए ताकि आपको नए से नए वीडियो देखने को मिल सकें। अब दीपावली आ रही है। दीपावली के पहले धनतेरस आती है, जिसको हम छोटी दीपावली कहते हैं। इस दीपावली को हमें बड़े विधि विधान से मनाना चाहिए और बहुत सारे जो है उपाय भी करना चाहिए। देखिए, हमें दीपावली के जो है धनतेरस के दिन सबसे पहले तुलसी को लगाना चाहिए। तुलसी के वृक्ष को लगाने के लिए हमें चौक पूरना चाहिए। इस तरह से हम अपना चौक पूरते हैं। भगवान को सबसे प्रिय सतिया है, इसलिए हमें सबसे पहले तुलसी का वृक्ष लगाते समय सातिया को ही बनाना चाहिए और हमें चौक आटा से ही पूरना चाहिए, रंगोली से चौक नहीं पूरना चाहिए। रंगोली तो हमें द्वार पर बनाना चाहिए। इस तरह से हम ये चौक, इस तरह से हम अपने सतियों को बना लेते हैं। और हल्दी बहुत शुभ होती है, इसलिए हमें हमेशा थोड़ा सा हल्दी का प्रयोग भी अपने चौक में करना चाहिए, जिससे कि हमारा चौक सुंदर भी दिखता है और वो जो है पवित्र भी माना जाता है। हमें हल्दी और आटे से ही दीपावली पे चौक पूरना चाहिए। इस तरह से हम अपना चौक पूर लिया है। अब हम इसमें जो है अपना गमला रखते हैं। गमले को हमने पहले से ही तैयार करके रखा है, उसमें हमने मट्टी पहले से ही भर दी है। अब हम इसमें अपनी तुलसी माँ को लगाने के लिए जगह एक सी बना लेते हैं। ये देखिए, मैंने तुलसी का पेड़ पहले से ही मंगा कर रखा था, इसलिए हम इसको इस तरह से जो है चतुर्थी के दिन, जौन दिन चतुर्थी नहीं, जिस दिन धनतेरस होती है उस दिन ही हमें तुलसी का वृक्ष लगाना चाहिए। धनतेरस के दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। अब ये हमारी तुलसी माता बहुत अधिक लंबी है, इसलिए इनको हम अगर श्रृंगार करेंगे तो ये झुक जाएंगी। इस तरह से हम इसमें एक लकड़ी गाड़ देते हैं और इस लकड़ी को कलावा से अच्छे से बांध देते हैं, जिससे कि हमारी तुलसी माता हिलती डुलती नहीं है और अच्छी रहती हैं, हरी हरी साल भर रहती हैं।
इस तरह से हमें अपनी तुलसी को, वृक्ष को जो है लगाना चाहिए। भगवान को तुलसी का वृक्ष बहुत अधिक प्रिय है। जो तुलसी की पूजा करता है, हरि उसको मनवांछित फल देते हैं। इस तरह से हमें सात बार अपनी तुलसी में कलावा बाँध देना चाहिए। ये देखिए, उसके बाद हमें तुलसी में जल देना चाहिए। जल थोड़ा सा नित्य एक लोटा जल तुलसी माँ को देना ही चाहिए। उसके बाद हम अपनी तुलसी माँ का जो है पूजन करते हैं। माँ को जो है चंदन और रोरी और हल्दी हल्दी का प्रयोग तो तुलसी माँ को इतना अच्छा है। अगर आपकी तुलसी सूख रही है तो आप जो है उसमें हल्दी का उपयोग करिए। उसके बाद हम तुलसी में जो है अक्षत चढ़ाते हैं। अक्षत चढ़ाने के बाद हम अपनी तुलसी को चुनरी उड़ा देते हैं। चुनरी हमें अभी लकड़ी पे ही लगा लेना चाहिए, क्योंकि अभी हमारी तुलसी माँ जो है बहुत छोटी हैं। उसके बाद जो है हम तुलसी माँ की आरती करते हैं। जब हमारी तुलसी माँ अच्छे से बड़ी हो जाती हैं, तब हम इनमें फिर चंदन, चावल और उसके संग उनको चूड़ी चढ़ाते हैं, उनको बिंदी लगाते हैं। लेकिन अभी तो वो लगाई हैं ना तो उनमें हम अधिक वज़न नहीं कर सकते हैं। थोड़ा सा लगने के बाद ही हम उनका विधिवत श्रृंगार करते हैं। ये इस तरह से हम अपनी माता की आरती करते हैं। माता की आरती हमें करना चाहिए और हम माँ की आरती कर रहे हैं। इस तरह से हम अपनी माँ की आरती कार्तिक के महीने में नित्य ही करना चाहिए और अगर कार्तिक के महीने में तो करना ही चाहिए तुलसी की नित्य पूजा। और अगर कार्तिक के महीने के अलावा भी आप इसमें एक लोटा जल और माँ को आरती करती हैं तो भगवान आपसे बहुत अधिक प्रसन्न होते हैं। अब हम अपनी माँ को भोग लगाते हैं। इस तरह से माँ को हमें भोग लगाना चाहिए और माँ को तीन आचमनी इस तरह से हम जल देते हैं, जिसमें माँ अपना भोग ग्रहण कर ले। माँ के संग संग हमारे विष्णु भगवान भी भोग लेते हैं। और उसके बाद जो है हम जवा जवा या गेहूँ से माँ की परिक्रमा करते हैं। हमें माँ की पाँच सात जितनी आप कर सकें उतनी परिक्रमा करना चाहिए और भगवान के कीर्तन करना चाहिए। तुलसा महारानी नमो नमो हरे की पटरानी नमो नमो। काहो लेवे तुलसा बे काहो लेवे राम जी, काहो लेवे मोरे साले गे राम जी। नमो नमो तुलसा महारानी नमो नमो। केला लेवे तुलसा सो पेड़ा लेवे राम जी, मिश्री माखन मिश्री लेवे साले गे राम जी। नमो नमो तुलसा महारानी नमो नमो हरे की पटरानी नमो नमो। इस तरह से हमें तुलसा माँ के गीत गाते हुए उनके परिक्रमा करना चाहिए और उनके सामने बैठकर हमें नित्य ही कहानियाँ कहना चाहिए। कार्तिक के महीने में हमें नित्य कहना, कहानी कहना चाहिए और राम लक्ष्मण के लड्डुओं की कहानी तो हमें तुलसा माँ को नित्य ही सुनाना चाहिए। इससे हमारे भगवान अधिक प्रसन्न होते हैं। धनतेरस के दिन जो भी इस विधि विधान से तुलसी माँ की पेड़ की पूजा करते हैं, माँ उनके ऊपर कृपा करती हैं और जब माँ कृपा करती हैं तो विष्णु भगवान श्री हरि भी उन पर कृपा करते हैं, क्योंकि उनकी जो है शालिग्राम के संग शादी हुई है, वो हरि की प्यारी हैं। और हमें जो है जब तक देवउठान एकादशी नहीं हो जाती तब तक देवी जी को रोली लगाना चाहिए, सिंदूर नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि हम अभी उनको कुंवारी रूप में ही पूजते हैं। इस तरह हमें धनतेरस को अगर हम माँ की पूजा करते हैं, उनको जो है लगाते हैं, तो देवउठान एकादशी पर वो बड़ी प्रसन्न होती हैं। जय हो तुलसी मैया की, विष्णु भगवान की जय।